नमस्कार, मैं हूँ सीमा और स्वागत है आपका Good Food Kitchen में। आप सबने बेसन, मोतीचूर, नारियल, तिल और आटे के लड्डू तो बहुत बार खाए होंगे, लेकिन क्या आपने हरी मूंग दाल के लड्डू खाए हैं? अगर नहीं तो ये लड्डू आपको जरूर ट्राई करने चाहिए। प्रोटीन और फाइबर से भरपूर ये लड्डू सेहत का खजाना है और इसे बनाना ना बेहद ही आसान है। तो चलिए देखते हैं इसे बनाते कैसे हैं और recipe पसंद आने पे ना वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, कमेंट्स करके अपना फीडबैक जरूर दें। चैनल को SCBRIBE करना ना भूलें और बेल आइकॉन जरूर से प्रेस करें ताकि सबसे पहले मेरी recipe आपको मिल सके।
तो अब एक कढ़ाई को मीडियम फ्लेम पर गर्म करेंगे और उसमें डालेंगे ये पंद्रह बादाम, पंद्रह काजू और ये एक कप छिलके वाली मूंग की दाल। तो इन सबको अब हमें लो फ्लेम पर ही भून लेना है। प्रोटीन और फाइबर के अलावे भी ना इसमें बहुत से पोषक तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि folate, magnesium, phosphorus, iron, copper, potassium, zinc. इसके अलावा ना ये विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का भी बहुत ही अच्छा स्रोत होता है। तो ये करीब दस मिनट हो चुके हैं इन्हें धीमी आंच पर भूनते हुए और ये अब रोस्ट हो चुके हैं। तो अब इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ना रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएं तब इन्हें एक ग्राइंडर जार में डाल देंगे और अब इन्हें हमें ग्राइंड कर लेना है। तो इन्हें पल्स मोड पे ही ग्राइंड करेंगे और ये देखिए ग्राइंड करके हमने इसका पाउडर बना लिया है। तो अब इस पाउडर को हम अलग रख देते हैं और अब सेम कढ़ाई को गर्म करेंगे और इसमें डाल देंगे एक चौथाई कप घी। घी डालने के बाद इसमें हमें ये पाउडर जो हमने पीस कर रखा था इसे डाल देना है और इसे सबसे पहले तो चलाकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें हमें ऐड करना है ये खरबूजे का बीज एक बड़ा चम्मच और किशमिश डाल देंगे हम पंद्रह। तो इन सबको डालने के बाद ना इन्हें हमें फिर से रोस्ट करना है और गैस की फ्लेम को लो पर ही रखेंगे। तो इन्हें हमें करीब चार मिनट लो फ्लेम पर ही रोस्ट कर लेना है। तो तीन से चार मिनट भूनने के बाद ना इन्हें हम एक मिक्सिंग बाउल में डालकर अलग रख देंगे। अब एक पतीले को गैस पे चढ़ाएंगे और उसमें डालेंगे ये एक कप कटे हुए गुड़, साथ में डाल देंगे हम ये दो बड़े चम्मच पानी और इन सबको ना अब हमें लो फ्लेम पर मेल्ट होने देना है। बीच-बीच में इसे चमचे की सहायता से ना स्टर करते रहेंगे, इन्हें मैश भी करते रहेंगे ताकि गुड़ ना जल्दी से मेल्ट हो सके।
और थोड़ी देर लो फ्लेम पर इन्हें पकाने के बाद आप देखेंगे ना कि जो गुड़ है वो अच्छी तरह से मेल्ट हो चुकी है। तो बस हमें इसे इतनी देर ही पकाना है, इसमें इसका हमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी। गुड़ को हमें सिर्फ यहाँ पे पिघला लेना है। तो जब गुड़ की इस तरह से सिरप तैयार हो जाए तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ना अभी इस भुने हुए पाउडर में डालना है हमें। तो एक छन्नी के सहायता से इन्हें छानते हुए इसमें हम ऐड कर देंगे। तो बस इस तरह से छान कर गुड़ सिरप को इस पाउडर में डाल देना है और डालने के बाद ना इसे पलटे की सहायता से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है गुड़ सिरप और पाउडर को। लेकिन अभी हमें इनके लड्डू नहीं बनाने हैं, इन्हें 10 से 15 मिनट यूं ही हम छोड़ देंगे, क्योंकि क्या है ना कि गुड़ सिरप बहुत ही गर्म है। अभी अगर हमने इसे टच किया तो हमारे हाथों को जलने का भी डर रहता है। साथ में गुड़ की जो प्रॉपर्टी है ना वो क्या है, जमने की। तो इसे हम जब थोड़ी देर छोड़ देंगे ना तो गुड़ थोड़ी सी जमनी शुरू हो जाएगी और तब हम लड्डू बनाएंगे ना तो बहुत ही परफेक्ट शेप आएंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि थोड़ी देर छोड़ने के बाद ये ना जो मिक्सचर था ये गाढ़ा हो चुका है, काफ़ी थिक सा हो गया है। तो अब इसके हमें लड्डू बनाने हैं। तो सबसे पहले तो हाथों को घी से ग्रीज कर लेंगे और उसके बाद छोटे-छोटे बॉल्स लेकर ना हमें हाथों से इस तरह से ना मुट्ठी बांधकर इन्हें प्रेस करते जाना है। और जब ये बाइंड हो जाए ना तो हाथों को कप की तरह बनाकर इन्हें थोड़ा सा रोटेट कर लें। इससे क्या होगा ना कि लड्डू बिल्कुल ही गोल गोल और चिकने बनकर तैयार होंगे। तो इस तरीके से ही हम सभी लड्डुओं को बना लेंगे। तो सेहत की मिठास घोलने वाली इन स्वादिष्ट और पौष्टिक हरी मूंग के लड्डुओं को ज़रूर बनाएं और यकीन मानिए ये आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो अपने सेहत का रखें ध्यान और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। कमेंट्स के द्वारा अपनी फीडबैक जरूर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीक एक न्यू रेसिपी के साथ। जय हिंद।